So Hello Friends, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube चैनल आदर्श ओनलाइन पे और आज हम आपके सामने लेकर आए है गुजरा सेकंडरी एन हायर सेकंडरी एजुकेशन बौर्ड गांधी नगर से Academic Year 2021 यानि अभी होने वाली SSC की जो एक्जाम से उसका सब्जेक्ट मैट्स के लिए Standard 10 का Annual Exam है दोस्तों यहाँ पर 80 मार्क्स का यह जो क्योशन पेपर है वो क्योशन पेपर का एक सेंपल क्योशन पेपर हम यहाँ पर आपके लिए लेकर आए है दोस्तों बहुत सारे हमारे जो सेक्षिन वाइस मार्क्स का डिस्टिबूशन वह भी बहुत ही डिफरेंट है तो वो सारी क्वैरी यहां पर आपकी स्वालो जानी है इस क्वेशन पेपर में आपको सेक्षिन ए बीसी और पूरा एडिमा का क्वेशन पेपर तो मिली जाएगा ऐस वेल अगर आप इसको सौ प्रकार आंे वाले दोस्तों यहां पर हम पहले से शुरुवात करते हैं लेट साथ प्रॉल इंस्रुक्षिन पेपर कंटेंस 53 question it means section ABCD we have four section ABCD तो हमारे पास ABCD four sections आने वाले हैं अधे the number रटन राइट साइड इच सेक्षिण इंडिकेट दे मार्क यहां पर जो भी दिये गए दोस्तों यह मार्क दिये गए यहां पर मैंने जैसे बताया 24 असे पहले इसका 24 मार्क्स और इसमें को एक नंबर से लेके जैसे यहां पर आप देख पा रहे है एक से लेकर चौबीस तक के जो क्यों से वो आने वाले अब इसमें क्यों का जो क्लासिफिकेशन किया गया है वन माक का वेटेज है दोस्तों यहां पर 1224 क्यों से एंड इच क्वेश्चि सब्सक्राइब करते हैं तो वो नए पेज से करनी है ठीक है यह यहां पर अलड़ी लिखा हुआ है डोड यूज कैल्कुलेटर से जो भी एससी के स्टूडन से वो कैल्कुलेटर यूज नहीं कर सकते हैं एंड वेरेवर इन रिक्वाइड रोव फीगर एं कंस्रक्शन आप फीगर ड्रॉ करना है आपको और कंस्रक्शन जो वो बतानी स्पेशल इन जो जो मैट्री के अंदर आपको वो चीजों का खैल रखना है दोस्तों सेक्शन एसे हम सुरुआत करते हैं मैं यहां पर मिनिमम टाइम के अंदर आपको यह सारी चीज़े बता दूँगा आप यह क आपको यूसफुल रहेगा पहले हम बात करते हैं सेक्शन ए में फॉस्ट वाले ब्लॉक की तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर थोड़ा आपको क्लियर बता दूँग और मैं हाइलाइट यूस कर रहा हूं वान टू थ्री एंड फो यह फोर क्योस्शन जो आप बताना है कि यह ट्रू है या फॉल्स है ठीक है बहुत ही आसान है आपको इसको सब्सक्राइब करना है यूब तो जस्ट क्लेरिफाइब वेदर इस ट्रू और फॉल्स और वह आसानी के साथ अब कर पाएंगे जिसे कि आप यहां पर देखो कि 20 & 30 तो आपको इसका हाइस 10 है यहां पर 1 दिया गया तो यह एपसलूटली क्या हो जाएगा फॉल्स हो जाएगा जीर ओफ ट्राइनोमियल एक्स क्यूब माइनस एक्स तो हम इसके फैक्तराइज़ेशन करेंगे एकस एकस माइनस एकस प्लस वन तो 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 कहीं से आने वाला नहीं है तो तो 3 इस दो कि और तो नहीं है जाएगा वे एक फाइग तो तो यहां पर फोर आउड फोर नहीं आउड ओ तो इसमें पॉस्याज़ेशन के और बढ़ जाती है तो इसमें पॉसिबिलीटी करेक्त होने की और बढ़ जाती है आफ्वाव लोग तो चाहर ऑप्शन देते तो राइट option की probability है वो 25% होती है बट यहां पर आपको सिर्फ तीन option दिये तो आपकी जो correct होने की possibility हो 33% की हो जाती है यानि randomly भी बंदा select करेगा तो right answer आने की probability 33% हो जाती है तो option भी आपके पास कम है और वो आपको easily मिल जाएंगे for example 122 and 20 आपको सिर्फ क्या करना है इसका एक highest common factor निकालना है और उसके अलड़ी तीन option दिये हुए है तो इस प्रकार आपको दूसरा जो बंच आएगा वो six mark का है दोस्तों और यह आपको कौन से chapter से दिये जा रहे है या किस प्रकार आपको इसका प्रेजेंटेशन करना है वो सारी चीजें भी नेक्स वीडियो के अंदर में डालने वाला हूं जिसमें हम एक supplementary के अंदर यह पूरा पेपर सॉल करेंगा और सॉलूशन बताऊंगा ताकि आपको यह पता चल सके कि बार्ड में हमको राइटिंग में किस तरह से प्रेजेंटेशन देने हैं तो यह इस प्रकार हो जाएगा चलिए इसको पीड नंबर टू पर चले आते हैं तो पीड नंबर टू में हम देख पा रहे हैं 11 to 16 अगें मैं बता दूं यह सारे question जो section A में आने हैं जो 1 to 24 24 question है और हरे का वन माक का वेटेज यहां पर आपको क्या करना है answer the following in one word one number एक शब्द में या एक लाइन में आपको इसका जवाब देना है 9 question number 11 to 16 each has one marks अभी आपको यहां पर 11 12 13 14 15 16 यह सारे question दिये हैं you have to write the answer in one word or number और you can also write the answer in a statement यह भी बहुत ही आसान है तो मैं जैसे बता रहा हूं आपको इन 18 marks आपको जो passing marks है वो तो बहुत ही आसानी से मिल जाने हैं and last but not the list 17 18 19 यह जो हो गए 11 12 13 14 15 16 तो यह 20 21 22 तो अगें यह 6 marks का जो भी बांच है वो आपको mcq में आने वाला है and you have to choose the correct option पीछे जो दिये गए थे उससे यह भिन्न है इसमें आपको 4 option जो है वो मिल जाने हैं तो यहां पर यह आपका 24 marks का जो बांच है वो complete होने जा रहा है and last 23 and 24 टू मार्क्स जो है इसमें आपको सिर्फ कनेक्ट करना है मैच कॉलम ए विद भी 444 अरित्मेडिक प्रोग्रेशन यस या नो आपको दो option दिये होंगे और यहां पर भी आप देख पा रहे हैं 50 पर सेंट आपकी पॉसिब्लिटी है करेक्ट या रॉंग होने की मौड ऑफ दे ग्रूब डेटा जैडिज इवाल दो 3-2 एक बार का जो फॉर्मुला है थ्री मीडियन एंड टू मीन तो हम इसमें क्या ले लेंगे यह वाल ऑप्शन ले लेंगे यह पर नौ ले लेंगे तो इस प्रकार आप दो मार्क्स इजिली कवर कर पाएंगे कहने का अर्थ हमारा यही है कि सेक्शन ए जो है वह आपका सबसे स्कोरिंग सबसे इजी सेक्श सब्सक्राइब करना है काफी बार यह तीन बार यह कुशन आ चुका है 18 माक का इसमें वेटेज है हमको टोटल नाइन क्यूशन अटेंप्ट करने हैं और हमको क्यूशन जो है वह 12 दिये होंगे तो यहाँ 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 से लेकर 36 तक कि हमारे पास क्यूशन ठीक है एक दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा जैसे मैं आपको बताया कि आपको 9 अटेंप करने हैं 12 में से आपको टोटल 9 राइट अटेंप करने हैं 12 में से यू कन अटेंप्ट एनी 9 आंसर आउड अट अट वेल आपको 12 दिये गए होंगे यह 12 में से इंडेमिक एर था, COVID-19 की वज़े से बहुत सारे बच्चों का जो है वो ओफ-लाइन यानि रूबरू, फिजिकल एडुकेशन हो नहीं पाया है, तो आपको यह पेपर में भी होप करता हूँ कि आसान क्यूशन जो है वो आएंगे, आगे बढ़ते सेक्शन C की तरफ, जैसे मैंने पहले कहा था कि हर एक सेक्शन जो है वो आपको नए पेज पर स्पेशली करना है, जब भी आप सेक्शन चेंज करोंगे आपको वो उसके आंसर जो है वो नए पेज पर लिखने है, अभी यहाँ पर आपको जो क्योशन है वो 3 माक्स करेंगे, एंड 37 से लेके 45 तक के अंदर आपको 6 क्योशन जो है वो आटेम करने है, 3 माक का वेटेज है और उसके लिए आपको टोटल 9 क्योशन दिया होंगे, ठीक है तो यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आपको जो सही लग रहे है, जो आपके लिए कमफरडेबल है, जो आपको आपको आ रह आपको यह helpful रहेगा, यह यहाँ पर और भी क्योशन से, मैं आपको बता दूँ ताकि आप इसका screenshot ले ले और इसकी practice कर सके, probability के भी क्योशन यहाँ पर आप देख पा रहे है, ठीक है area volume है, coordinate geometry है, और उसके दो क्योशन यहाँ पर देख पा रहे, area volume से related आपको यहाँ पर दो questions दिक रहे है, and one question for probability, and now let's move to the section D, हम section D की तरफ बढ़ते है, section D भी आपको नए page से start करना है, यहाँ पर आपको each question carry 4 marks, 5 marks, 5 questions आपको attempt करने है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, दोस्तों यहाँ पर भी आपको option मिल जाना है, आपको 8 questions में से 5 questions जो है वो attempt करने है, यहाँ पर भी आपके प आप यहाँ पर दो sum जैसे देख रहे हैं, किसी बंदे न अगर mean median mode वाला chapter जो है statistics perfect किया है, तो इसको दूसरे chapters के questions जो है वो drop कर सकता है, for example, अगर आपको यहाँ पर area volume या height and distance का कोई sum जो है बहुत difficult लग राई है दोनों में से, तो आप दो continue 52, 53 कर लेंगे तो भी वो चले यानि कहने का मतलब 46 से लेके 53 तक के अंदर आपको any five questions जो है वो attempt करने best of the best जो आपको सही लग रहे है, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर देख पा रहा हूं, बहुत सारे questions ऐसे हैं, जो कुछ ordinary 40, 50, 60% लाने वाले बच्चों को tough लगे, लेकिन कुछ chapters इसके साथ ऐसे भी मिल आए गए है, जो आपको आसान लगेंगे, तो मैं 100% कह रहा हूं, यह chapter बहुत ही, यह paper style बहुत ही comfortable है और यह COVID-19 pandemic के अंदर launch की गई है, ताकि आपको जाधा सेहादा benefit रहे, आपको सारे questions रटाइम करने हैं, और maximum marks लाना है, और उमीद करता हूं, यह जो भी guidance आपको दिया यह आपके लिए बैस रहेगा, इस paper को आप सौल कर लिजिए और जाधा सेहाद आमाग की उमीद करता हूं, comment के मादे हम से, आप हमें बताइए, मैं next clip के अंदर या आपको इसके PDF के link भी provide कर दूँगा, धनियवाल,